Good morning students, फिर नए set of words, rhyming words आपके सामने, और हम फिर तैयार हैं एक्सरसाइज करने के लिए। कुछ और नए वर्ड्स, कुछ और नए प्रोनाउंसिएशंस, कुछ और नए उच्चारण, नए शब्द जानेंगे और तरीका जानेंगे। आपको क्या दिख रहा है? ए डब्ल्यू ओ, बोलिए ए डब्ल्यू ओ, ओ, ओ नहीं है ये, ओ बन रहा है बोलते ओ। टीचर भी ध्यान दें कि बच्चे सही बोल पा रहे हैं। अब ज ओ ज, ल ओ ल, बोलते जाइए बोलते जाइए आराम से। ज ओ ज ओ ज, ल ओ ल, प, वेरी गुड। प ओ प, र ओ र, स ओ स। एक बार एक साथ बोलेंगे। ज ल प र सो। ये कौन से वर्ड्स हमने पढ़े? ओ वर्ड्स। नेक्स्ट क्या लिखा है बेटा? O W, आओ वर्ड्स, आओ वर्ड्स। क आओ काओ, काओ, क आओ, ह आओ हाउ. क्या है ये? न, न आओ नाउ. फर्क देखिए बेटा, यहां ए डब्ल्यू में ओ, ओ डब्ल्यू में आओ। काओ, how, now. दो और लिख दिए, सही है ना? काओ, how, now, solo, सही है।
Wrong. हम तो आओ वर्ड्स पढ़ रहे हैं ना, तो ये तो सो है, ये लो है, ये तो राइम नहीं कर रहा है। माने राम का राइमिंग सुनीता, ऐसा है क्या? या राम को राइम करें रोहन से, कहां राम कहां रोहन। तो आपको ये बताने का सिर्फ एक मकसद, स्पेलिंग्स पे नहीं, उच्चारण पे जाना है। आगे हम पढ़ेंगे कि स्पेलिंग्स अलग होती हैं, लेकिन पढ़ते समय उसको हम बिल्कुल वैसे ही पढ़ते हैं तो वो राइम कर जाते हैं। ठीक है, तो यहां ये बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि इसी के साथ में ये दो आपने अपने बुक में पढ़े हुए थे और इसको बना दिया राइमिंग, कि ये तो मैडम ने बताया था C O W H O W N O W, तो S O W L O W, गलत हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। इसीलिए मैं आपको बता रही हूं, आओ वर्ड सी क आओ खाओ, ह आओ हाउ, न आओ now and wrong. समझ में आया अच्छी तरह से? अब हम आते हैं एड वर्ड्स पे। एड, हमने एड वर्ड्स पढ़े हैं, एड नहीं पढ़ा अभी तक। एड बोलिए, एड एड स्टार्ट करें। ब एड बेड, र एड रेड, फ एड फेड, व एड वेड, ल ed led. Once again Edwards मेरे साथ। ब एड बेड, र एड रेड, फ एड फेड, व एड वेड एंड ल ed led. Bed red wed, bed red fed wed and led. Exercise शुरू करेंगे, लाइन से एक एक सेट ऑफ वर्ड्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है? भूलेंगे नहीं, गलती नहीं करेंगे। जैसे बताया स्प्लिट करके अलग अलग करके पढ़िए, फिर एक साथ पढ़िए। और जब तक सारे बच्चे इन तीनों सेट ऑफ वर्ड्स को अच्छी तरह से नहीं समझेंगे तब तक वीडियो को बंद मत कीजिएगा। Supportive teacher, thank you very much.